हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुराधा शर्मा आप सबका स्वागत करती हूँ और आज अपनी इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी Cynthia Anderson का एक मिस्टीरियस केस। Cynthia 20 साल की एक अमेरिकन लड़की थी। एक दिन वो अचानक अपने ऑफिस से गायब हो जाती है, जबकि ऑफिस अंदर से लॉक्ड था और बाहर जाने का कोई और रास्ता भी नहीं था। So friends, let's get into the case. Cynthia एक क्रिश्चियन लड़की थी जो कि अमेरिका के ओहियो शहर में अपने परिवार के साथ रहती थी। वो अपने घर के पास ही एक छोटे से ऑफिस में सेक्रेटरी की पोस्ट पे नौकरी करती थी। Cynthia के पेरेंट्स बहुत स्ट्रिक्ट थे, वो उस पर बहुत पाबंदियां लगाते थे। वो उसे घर से बाहर सिर्फ ऑफिस या फिर चर्च ही जाने देते थे। तो Cynthia ऑलमोस्ट हर रोज़ चर्च जाती थी। वो चर्च के सभी फंक्शंस अटेंड करती थी, जैसे कि church prayer meeting, church swimming events, church campaign trips और चर्च पार्टीज। और इसी दौरान Cynthia की वहीं चर्च में एक लड़के से दोस्ती हो गई और ये दोस्ती धीरे-धीरे प्यार में बदल गई। Cynthia अपने ऑफिस की नौकरी को छोड़कर एक बाइबल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहती थी और इसी कॉलेज में Cynthia का boyfriend भी पढ़ता था। लेकिन ऑफिस की नौकरी छोड़ने से पहले ही Cynthia की लाइफ में कुछ अजीब चीज़ें होने लगी और जिस कारण वो कभी कॉलेज में एडमिशन ले ही नहीं पाई। Cynthia के गायब होने से करीब एक साल पहले Cynthia की ऑफिस की बिल्डिंग पर किसी ने बड़ा-बड़ा पेंट से लिख दिया, I love you Cindy by G W. अक्सर लोग Cynthia को प्यार से सिंडी बुलाते थे, लेकिन Cynthia को कोई भी आइडिया नहीं था कि ये जी डब्ल्यू कौन है और ये सब कुछ लिखा किसने है। वो उस बिल्डिंग पर करीब छः महीनों तक लिखा रहा। फिर बिल्डिंग के मालिक ने उसे साफ करा दिया, लेकिन साफ कराने के कुछ हफ्तों बाद ही उसी जगह पर फिर से किसी ने I love you Cindy by G W लिख दिया और इस बार पहले से भी बड़ा-बड़ा लिखा था। और इसके बाद Cynthia को अननोन नंबर से कॉल्स आने लगी। ऑफिस के कुछ लोगों ने भी बताया कि अक्सर Cynthia को अननोन नंबर से फ़ोन आता है। वो फ़ोन उठाती है और फ़ोन उठाते ही काट देती है और बहुत घबरा जाती है। Cynthia ने अपने पेरेंट्स को भी कई बार बताया कि उसे अक्सर डरावने सपने आते हैं कि उसे किसी ने किडनैप कर लिया है और जान से मार दिया है। वो इतना डर गई थी कि जब वो ऑफिस में अकेली होती तो वो ऑफिस का दरवाज़ा अंदर से लॉक रखने लगी और ऑफिस में उसने एक पैनिक बटन भी लगवा लिया। फिर एक दिन 4 अगस्त 1981 को Cynthia सुबह साढ़े आठ बजे अपने घर से ऑफिस के लिए निकलती है। Cynthia दोपहर 12 बजे तक ज़्यादातर ऑफिस में अकेले ही काम करती थी और उस दिन भी Cynthia ऑफिस में अकेले ही काम कर रही थी और दरवाज़ा अंदर से लॉक कर रखा था। फिर दोपहर 12 बजे उसी ऑफिस में काम करने वाले दो और लोग वहां आते हैं। वो ऑफिस की दूसरी चाबी से गेट खोलते हैं और ऑफिस के अंदर जाते हैं और देखते हैं कि ऑफिस की रेडियो और लाइट्स ऑन है, लेकिन Cynthia ऑफिस से गायब है।
Cynthia को कहा गया था कि अगर वो ऑफिस से कहीं जाए तो उसे एक नोट छोड़कर जाना है कि वो कहाँ और किस काम से जा रही है और ऑफिस के फ़ोन को होल्ड पे करके जाना है। लेकिन ना ही तो फ़ोन होल्ड पे था और ना ही कोई नोट था। Cynthia की कार की चाबी और पर्स भी गायब थे, जबकि कार ऑफिस की पार्किंग में ही खड़ी थी। वहाँ नेल पेंट और नेल पेंट रिमूवर की खुशबू आ रही थी और Cynthia के बेंच पर एक नॉवल खुली हुई रखी थी, जिसे अक्सर Cynthia पढ़ा करती थी। नॉवल का जो पेज खुला हुआ था, उस पेज पर यह बताया गया था कि किस तरह एक किडनैपर किसी इंसान को चाकू की नोक पर किडनैप कर लेता है। अब बात करते हैं कि आखिर Cynthia के साथ हुआ क्या होगा। सबसे पहली थ्योरी ये आई कि Cynthia को किसी ने किडनैप कर लिया है, क्योंकि कोई लगातार Cynthia का पीछा कर रहा था और उसे डरा रहा था। ये किडनैपर शायद वही इंसान था जो बार-बार Cynthia को अननोन नंबर से फ़ोन कर रहा था और जिसने Cynthia की ऑफिस की बिल्डिंग पर I love you Cindy by G W लिख दिया था। Toledo पुलिस के डिटेक्टिव विलियम एडम्स ने Cynthia की फैमिली और फ्रेंड से पूछताछ की, ये जानने के लिए कि आखिर ये जी डब्ल्यू है कौन, और एक संदिग्ध मिला भी, Cynthia के ऑफिस की बिल्डिंग का मेंटेनेंस मैन। Toledo पुलिस ने मेंटेनेंस मैन से पूछताछ की, लेकिन उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला। फिर एक इंसान Toledo पुलिस के पास आता है और बताता है कि I love you Cindy by G W मैंने लिखा था अपनी GIRL FRIEND के लिए और Cynthia Anderson का इससे कोई लेना देना नहीं है। पुलिस इस किडनैपिंग वाली थ्योरी को रिजेक्ट करने ही वाली थी कि तभी एक अननोन लड़की का फ़ोन आता है और वो पुलिस को बताती है कि Cynthia को किडनैप करके एक घर की बेसमेंट में रखा गया है। यहाँ एक ही फैमिली के दो घर हैं और दोनों ही खाली पड़े हैं क्योंकि फैमिली किसी दूसरे शहर में रहती है और उन्हीं में से एक घर की बेसमेंट में Cynthia को किडनैप करके रखा गया है। ऐसी आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन देकर वो लड़की फ़ोन काट देती है और उसके बाद पुलिस उसकी बताई हुई जगह को और उस लड़की को ढूंढने की कोशिश करती है, लेकिन पुलिस ना ही तो उस लड़की को ढूंढ पाती है और ना ही उसकी बताई हुई जगह को, और उसके बाद पुलिस इस थ्योरी पर और कोई प्रोग्रेस नहीं कर पाती। दूसरी थ्योरी आई उन्नीस सौ छियानवे में Cynthia के गायब होने के पंद्रह साल बाद, जब Cynthia के ऑफिस के ही एक बंदे रिचर्ड नैलर और उसके एक साथी जे आर जूनियर को ड्रग्स डीलिंग के केस में जेल हो जाती है। फिर पुलिस का ही एक खबरी ये बताता है कि जे आर जूनियर ने जेल जाने से पहले नशे की हालत में उसके सामने ये माना था कि उसने एक जवान लड़की का खून किया था, क्योंकि उस लड़की को इनके ड्रग डील्स के बारे में पता लग गया था। तो पुलिस ने यहाँ पर ये अनुमान लगाया कि Cynthia ने ऑफिस में ही रिचर्ड नैलर और जे आर जूनियर को ड्रग्स के बारे में बात करते हुए सुन लिया होगा और इसीलिए यही दोनों Cynthia को बार-बार अननोन नंबर से फ़ोन करके डरा रहे थे ताकि Cynthia ये बात किसी को ना बताए। लेकिन जब Cynthia ने इनकी बात नहीं मानी तो इन्होंने Cynthia को जान से मार डाला। लेकिन सबूतों की कमी होने के कारण पुलिस ये बात कोर्ट में साबित नहीं कर पाई।
तीसरी और आखिरी थ्योरी ये आई कि Cynthia अपने boyfriend के साथ भाग गई क्योंकि Cynthia के पेरेंट्स बहुत स्ट्रिक्ट थे। वो उसे घर से बाहर सिर्फ चर्च और ऑफिस ही जाने देते थे, लेकिन Cynthia अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जीना चाहती थी। ये घर से भाग जाने वाली थ्योरी इसलिए भी सही लगती है क्योंकि ऑफिस में कहीं कोई ऐसा निशान नहीं था जैसे यहाँ से किसी को ज़बरदस्ती किडनैप करके ले जाया गया हो। Cynthia Anderson के गायब होने की क्या वजह है ये आज तक भी पता नहीं लग पाया है और इसीलिए ये केस आज भी ओपन है। Toledo पुलिस का कहना है कि अगर किसी को भी Cynthia Anderson के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन मिलती है तो वो उनसे कांटेक्ट करे। अगर Cynthia Anderson आज जिंदा है तो वो आज करीब 60 साल की होगी। फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको क्या लगता है कि आखिर Cynthia Anderson के साथ क्या हुआ होगा। क्या वो अपने boyfriend के साथ भाग गई और आज भी कहीं जिंदा है, या फिर उसे किसी ने किडनैप करके जान से मार दिया? फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Kaal Facts को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.